बिहार में भी CORONA VIRUS का हमला हो चुका है और इस खतरनाक वायरस के बिहार आने की बात इससे संक्रमित एक व्यक्ति की मौत हो जाने के बाद सामने आई। मृतक सैफ अली मुंगेर का निवासी था और कुछ दिनों पहले वह कतर से बिहार आया था, जिस पर बड़ा सवाल यह उठता है कि कई दिनों पहले से जब बिहार हाई अलर्ट पर था तो मृतक सैफ अली कतर से बिहार किस तरह आया और बिना स्क्रीनिंग हुए एयरपोर्ट से कैसे निकला। शनिवार को सैफ अली पटना एम्स में भर्ती हुआ, जहां आज सुबह उसकी मौत हो गई। कोरोना संदिग्ध होने के बावजूद बिना जांच रिपोर्ट आए एम्स प्रशासन ने उसका शव उसके परिजनों को सौंप दिया, जिसके बाद उसके परिजनों ने सामान्य तरीके से उसे सुपुर्दे खाक किया, जिसमें बहुत से लोग भी शामिल हुए। इस पूरे मामले से कोरोना संक्रमण के फैलने की आशंका बहुत बढ़ चुकी है। कोरोना पॉजिटिव दूसरा व्यक्ति भी पहले एम्स में ही भर्ती हुआ था, जहां से वह खुद भाग गया या अस्पताल प्रशासन ने उसे छोड़ दिया, इसकी स्पष्ट जानकारी नहीं है। जिसके बाद वह फुलवारी शरीफ में घूमता रहा और पता नहीं कितने लोग उसके संपर्क में आए होंगे जिनके कोरोना संक्रमित होने की आशंका है। फिलहाल उसे एनएमसीएच ले जाकर आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया है। अब बिहार सरकार के सामने बड़ी चुनौती यह है कि बिहार के सबसे बड़े अस्पताल एम्स की इतनी बड़ी लापरवाही के बाद प्रशासन इस महामारी से बिहार को किस तरह सुरक्षित रखेगी। कल तक सरकारी आंकड़े यही बता रहे थे कि बिहार में अब तक एक भी कोरोना पॉजिटिव मामला नहीं है, लेकिन आज सुबह सीधे एक मौत के बाद बिहार में भी CORONA VIRUS के संक्रमण की पुष्टि की जाती है। ऐसे में बिहार में खतरा अब ज्यादा बढ़ चुका है और लोग डरे हुए हैं। AAPKI AAWAZ न्यूज तमाम प्रदेशवासियों से अनुरोध करती है कि वे डरे नहीं और इस वायरस से बचे रहने की तमाम एहतियातन सुझावों का सख्ती से पालन करें, जैसे कि साबुन से हाथों को लगातार साफ करते रहें, जरूरत न हो तो घर से बाहर न निकले और निकले भी तो मास्क पहनकर और चेहरे को बिना हाथ धोए बिल्कुल न छुए। ब्यूरो रिपोर्ट, AAPKI AAWAZ न्यूज़, पटना।